नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप। कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं कंप्रेसिबिलिटी एंड कंसोलिडेशन की। इससे पिछले चैप्टर के अंदर हम कॉम्पैक्शन पढ़ चुके थे। कॉम्पैक्शन क्या होता है, किस तरीके से soil जो है उसके अंदर हम सेटलमेंट करवाते हैं, या यूं कह लीजिए कि उसका वॉल्यूम जो है वो हम रिड्यूस करवाते हैं। तो कॉम्पैक्शन और कंप्रेसिबिलिटी की बात करें तो सेम ही बात है कि हम यहाँ पर वॉल्यूम रिडक्शन की बात कर रहे हैं। तो कंप्रेसिबिलिटी तो एक जेनरिक टर्म हो गई जिससे कि हम soil की वॉल्यूम रिडक्शन की बात कर रहे हैं यहाँ पर। कंसोलिडेशन और कॉम्पैक्शन की अगर हम बात करें तो कंसोलिडेशन और कॉम्पैक्शन जो है इनके अंदर क्या अंतर है? इनमें अंतर इतना सा है कि कंसोलिडेशन में हम कहते हैं कि जब आपने स्ट्रेस लगा के छोड़ दिया, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए स्ट्रेस आपने लगाया है किसी soil के ऊपर, तब उसके अंदर वॉल्यूम रिडक्शन आता है। और पर्टिकुलरली किसके कारण आता है? वो एक्सेस Pore Water Pressure जो है वो डिसिपेट होता है, उसके कारण आता है। कॉम्पैक्शन के अंदर हमने बात की थी कि soil के पोर्स के अंदर, soil के जो वॉइड्स हैं उनके अंदर जो एयर प्रेजेंट होती है वो बाहर निकल जाती है, तो कॉम्पैक्शन बोल देते हैं। अगर वाटर या एक्सेस Pore Water Pressure जो है वो डिसिपेट होगा तब हम उसे कह देते हैं कि दिस इज कंसोलिडेशन. Unacademy पर हमारा स्केड्यूल कुछ इस प्रकार से है। यूट्यूब के ऊपर civil 101 सुबह 9 बजे हम पढ़ रहे हैं soil mechanics, Monday to Friday ये सेशन चलते हैं। Unacademy की प्लस क्लास के ऊपर दोपहर को 12 बजे फ्लूइड मैकेनिक्स जो है ये चल रहा है हमारा, ये सब्सक्रिप्शन पर है। 6 पीएम और 8 पीएम Unacademy की स्पेशल क्लासेस होती हैं Unacademy की ऐप के ऊपर जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। उनके लिए बस आपको एक इनवाइट कोड की ज़रूरत पड़ती है जो आप संदीप डबल वन यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन पर पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy पर मेरी प्रोफाइल में आपको ये कोर्स दिखेगा, course on fluid mechanics for SSC JE and state AE exam. इस पे आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर Unacademy ऐप के ऊपर जाके आप सबसे पहले अपना गोल सेलेक्ट कर लीजिए, आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, SSC JE, state AE या फिर GATE ESE की। वो सेलेक्ट करने के बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है आपको, कितने ड्यूरेशन के लिए सब्सक्रिप्शन चाहिए, and then you can use the referral code Sandeep double one, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट दिस कैटेगरी, जिस कैटेगरी का आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास देख सकते हैं। I hope अभी आवाज़ क्लियर होगी। चलिए लेट अस बिगिन। तो Unacademy ऐप आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और साथ ही साथ में आप वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं मुझे, जिससे कि आपको जितने भी स्पेशल क्लास सेशन होते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं वो उनका आपको एक्सेस मिल पाए, आप नोटिफिकेशंस जो हैं वो आप तक इंस्टेंटली पहुंच पाए जैसे ही सेशंस स्टार्ट होते हैं। तो Soil mechanics के अंदर चैप्टर चल रहा था कॉम्पैक्शन, और कॉम्पैक्शन में हमने समझा कि एयर जो है उसको एक्सपेल करना है। अब बात करेंगे कंप्रेसिबिलिटी, या फिर ये कह लीजिए कि हम बात कर रहे हैं कंसोलिडेशन की, कि किसी soil को कंसोलिडेट कर देना। जैसे हम बात करते हैं कि <clears throat> सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे फॉर्म हुई? सेडिमेंट्री रॉक्स ऐसे फॉर्म होती है कि जो सेडिमेंट्स होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं छोटे छोटे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग किसी soil के, उनके ऊपर बहुत लंबे समय तक स्ट्रेस लगता है, कंटिन्यूअसली लगता है, तो वो क्या हो जाते हैं, क्लोजली पैक्ड हो जाते हैं, कंसोलिडेट हो जाते हैं, एक हार्ड लेयर उनकी बन जाती है, तो हम कह देते हैं कि वो सेडिमेंट्री रॉक बन गई। वही सेम कंसोलिडेशन का शब्द हम यहां पर यूज कर रहे हैं। यहां कंसोलिडेट कर देने का मतलब है कि किसी soil की लेयर के ऊपर स्ट्रेस कंटिन्यूअसली लगा हुआ है, अब उसका वॉल्यूम रिडक्शन हो रहा है, उसमें सेटलमेंट आ रहा है, या यूं कह लीजिए कि अब उसकी कंप्रेसिव, उसको कंप्रेस कर रहे हैं हम। और वो कंप्रेस हो क्यों रहा है? क्योंकि उस soil के अंदर जो वाटर प्रेजेंट है वो वाटर बाहर निकल रहा है, लेकिन वो इंस्टेंटली नहीं निकल रहा है, over the period of a long time, ठीक है, लंबे समय के बाद वो ऐसा हो रहा है, तो इसे कंसोलिडेशन कहते हैं। तो ये प्रोसेस ग्रेजुअल है, धीरे धीरे होता है, एकदम से नहीं होता है। It is a gradual process in which reduction of volume. और यहां पर जो soil हम कंसीडर करते हैं वो कौन सी soil कंसीडर करते हैं? वो फुल्ली सैचुरेटेड soil होती है, फुल्ली सैचुरेटेड soil जिसकी परमिएबिलिटी लो है। अब ये शब्द भी यहां पर इंपॉर्टेंट आ जाता है कि परमिएबिलिटी लो है तभी हम बात कर रहे हैं। अगर परमिएबिलिटी हाई होती, एकदम से आप फोर्स लगाएं तो वो सडनली क्या करेगा, एक्सपेंड कर जाएगा। हम बात कर रहे थे कि अगर हम किसी soil के अंदर अगर सडन स्ट्रेस लगाते हैं और वाटर प्रेजेंट है वहां, लेकिन पोर्स बहुत ज्यादा हैं, वॉइड्स खूब सारे हैं और कनेक्टेड हैं और बहुत ज्यादा परमिएबिलिटी है, तब वाटर को जगह मिल जाएगी कि वो इमीडिएटली वहां से निकल जाए। तो हाई परमिएबिलिटी, बहुत ही ज्यादा हाई परमिएबिलिटी है, वहां सडन लोड लगाएंगे तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि अगर हम बात करें ग्रेवल के केस में, तो ग्रेवल के केस में वॉइड्स जो हैं वो इंटरकनेक्टेड होंगे और वॉइड्स का साइज भी बड़ा है वहां पर, तो वो क्या कर सकते हैं कि फटाफट पानी वहां से बाहर निकल सकता है। लेकिन यहीं पर क्ले soil की बात करें, तभी आप देखना कंसोलिडेशन वाले चैप्टर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो क्वेश्चंस में एक शब्द यूज किया होगा कि कोई क्ले का स्ट्रेटा है, कोई क्ले की एक लेयर है soil के अंदर, तो उसके अंदर कंसोलिडेशन की बात करते हैं। तो basically we want to say that कि वहां पर जो soil है उसकी परमिएबिलिटी बहुत कम है, तो अगर हम स्ट्रेस लगाते हैं तो एकदम से वाटर वहां से बाहर नहीं जा पाता है, तो विद टाइम धीरे धीरे वो जो है कंसोलिडेट होगा।
Clear? So consolidation is a gradual process in which reduction in the volume of fully saturated soil of low permeability occurs due to dissipation of excess pore water pressure set up due to increase in stress or otherwise due to sudden lowering of water table। जैसा कि हो सकता है कि कंसोलिडेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर आपने एकदम से या तो एक्सटर्नल स्ट्रेस लगाया तो उसके कारण excess pore water pressure generate होगा, और अब वो स्ट्रेस लगा हुआ है, धीरे धीरे विद टाइम वो excess pore water pressure dissipate होगा, तब क्या होगा, soil के अंदर सेटलमेंट आ जाएगा या उसका कंप्रेशन हो जाएगा। या फिर ये हो सकता है कि वाटर टेबल जो है वो लोअर डाउन हो जाए। वाटर टेबल के केसेस हमने ऑलरेडी देख लिए, ग्राउंड वाटर टेबल अगर राइज करता है, अगर फॉल करता है तो उनके क्या असर होते हैं। अगर ग्राउंड वाटर टेबल लोअर करेगा, हमें पता है कि Effective Stress जो है वो किसके बराबर होगा, total minus pore water pressure. अगर ग्राउंड वाटर टेबल जो है वो लोअर कर जाएगा तो Pore Water Pressure रिड्यूस हो जाएगा, Effective Stress बढ़ जाएगा। Effective Stress बढ़ने के कारण अब क्या होंगे, पार्टिकल्स और पास पास में आ जाएंगे, कॉन्टैक्ट फोर्स बढ़ गया उनका, या यूं कह लीजिए कि अब उसके अंदर सेटलमेंट आएगा विद टाइम। तो ये कंसोलिडेशन कहलाता है, this is known as consolidation. Compaction जो था वो इंस्टेंट प्रोसेस था, जबकि कंसोलिडेशन टाइम डिपेंडेंट है, समय के साथ धीरे धीरे होगा। Soil जो है पार्शियली सैचुरेटेड थी, सारे के सारे वॉइड्स वाटर से नहीं भरे हुए थे। यहाँ फुल्ली सैचुरेटेड soil होती है, यानी कि सारे के सारे वॉइड्स पानी से भरे हुए होंगे। थिकनेस ऑफ एयर जो है, थिकनेस ऑफ लेयर एयर के एक्सपेल्जन के कारण रिड्यूस होगी। यहाँ पर थिकनेस ऑफ लेयर जो है Pore Water Pressure डिसिपेट होने के कारण होगी। यहाँ सडन लोडिंग या इंपैक्ट लोडिंग थी, यहाँ ग्रेजुअल धीरे धीरे लोड लग रहा है या फिर लोड लगा के छोड़ दिया एक लंबे टाइम तक, फिर उसके बाद हमने ऑब्जर्व किया उसका वॉल्यूम रिडक्शन। दोनों ही केस में void ratio तो ऑब्वियसली डिक्रीज करेगा ही, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स तो रिड्यूस ही हो रहा है। कॉम्पैक्शन के केस में बात करें तो एयर के कारण, कंसोलिडेशन के केस में बात करें तो वाटर बाहर निकल जाने के कारण हो रहा था। तो ये हमने ऑलरेडी पढ़ लिया, डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं दोस्तों सेटलमेंट जो होती है वो किस प्रकार से होती है। अगर किसी soil के ऊपर स्ट्रेस लगाया जाए, लोड लगा दिया जाए, तो उसके कारण उस soil की थिकनेस कम होती है। अब वो जो थिकनेस का रिडक्शन होता है, या यूं कह लीजिए वो जो सेटलमेंट आती है, उसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करके हम समझते हैं। पहला जिसे हम कहते हैं इमीडिएट सेटलमेंट, दूसरा प्राइमरी सेटलमेंट और तीसरा जो होता है वो सेकेंडरी सेटलमेंट कहलाता है। तो तीनों को मिला के हम कहते हैं कि हमारी टोटल सेटलमेंट आई, इमीडिएट, प्राइमरी, फिर उसके बाद सेकेंडरी सेटलमेंट। इमीडिएट सेटलमेंट क्या होती है? इमीडिएट सेटलमेंट जैसे ही आपने soil के ऊपर कोई स्ट्रेस लगाया वैसे ही उसमें से एयर बाहर निकल गई। एयर के एक्सपल्जन के कारण एकदम से आपको सेटलमेंट देखने को मिलती है soil के अंदर। जैसे ही फोर्स लगाया आपने तो वैसे ही एयर बाहर निकल गई, तो इमीडिएटली सेटलमेंट आपको देखने को वहां पर मिल गया। एक कारण ये हो सकता है सेटलमेंट का। दूसरा कारण सेटलमेंट का क्या हो सकता है?
कि अगर आपकी soil जो है वो लेटरली कन्फाइंड नहीं है, अगर soil लेटरली कन्फाइंड नहीं है तो ऐसे केस में क्या होगा कि वो सेटलमेंट देखने को मिलेगा। अब लेटरली कन्फाइंड है नहीं है, इसका मतलब क्या है कि अगर आप मान लीजिए किसी कंटेनर के अंदर, छोटे से एग्जांपल के तौर पे कि अगर किसी कंटेनर के अंदर मान लीजिए कोई soil आपने भर रखी थी ऐसे, अब इसके ऊपर स्ट्रेस लगाएंगे तो अब ये इस कंटेनर के अंदर, क्योंकि इस कंटेनर की जो दीवारें हैं, इस कंटेनर की जो वॉल्स हैं, इसको साइडवेज डायरेक्शन में नहीं एक्सपेंड, एक्सपेंड होने देगी, इसका मतलब ये लेटरली कन्फाइंड है। तो अब आपको वो इमीडिएट सेटलमेंट इतना नहीं देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू एक ऐसी soil जिसको ओपनली आपने रख रखा है, लेटरली कन्फाइंड नहीं है, आसपास कोई दीवारें नहीं है, आसपास कोई बिल्डिंग्स नहीं है, कन्फाइनमेंट नहीं है, तो तब आप इसके ऊपर अगर एकदम से स्ट्रेस लगाएंगे तो वो लेटरल डायरेक्शन में ऐसे फैल जाएगी। तो नेक्स्ट जो रीजन है वो ये हो सकता है कि स्ट्रेन आ जाएगा, यानी कि डायमेंशन चेंज हो जाएगा लेटरल डायरेक्शन में, जब उसको आपने ऐसे साइडवेज से कन्फाइन नहीं कर रखा है, लेटरल कन्फाइनमेंट ना होने के कारण उसमें soil जो है वो साइडवेज डायरेक्शन में फैल जाएगी। सिंपल से तरीके से ऐसे समझ लीजिए, जैसे कोई मिट्टी का ढेर है, उसके आसपास कोई दीवारें नहीं है, उसके ऊपर आप फोर्स लगा दीजिए तो वो साइडवेज डायरेक्शन में फैल जाएगा। तो सेटलमेंट का मतलब क्या है कि ओवरऑल उसकी थिकनेस के अंदर रिडक्शन आ गया, तो वो है immediate settlement. So other cause of immediate settlement would be lateral strain generation, strain change in dimension upon original dimension. तो लेटरल डायरेक्शन में स्ट्रेन आ जाएगा when the soil is not perfectly confined, हर तरफ से आपने उसको कन्फाइन करके नहीं रखा हुआ है, तो ऐसे केस में इमीडिएट सेटलमेंट देखने को मिल सकता है। ठीक है, इमीडिएट सेटलमेंट आई होप समझ में आ गया होगा आपको। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है प्राइमरी सेटलमेंट। प्राइमरी सेटलमेंट किसके कारण आएगा? प्राइमरी सेटलमेंट जो आएगा, अब ओवरऑल की बात कर रहे हैं, सिर्फ कंसोलिडेशन की बात नहीं कर रहे थे। ओवरऑल soil के अंदर जो सेटलमेंट है उसको तीन पार्ट्स में देख रहे हैं। तो पहला हमने कहा कि एयर के एक्सपेल हो जाने के कारण, दूसरा हमने कहा कि soil अगर लेटरली कन्फाइंड नहीं है तो उसके कारण, तीसरी बात जो हम कह रहे हैं वो अब यहां पर वो तो हो गया फर्स्ट पॉइंट जो हमारा था इमीडिएट सेटलमेंट। अब प्राइमरी सेटलमेंट, यहां कंसोलिडेशन वाला पार्ट स्टार्ट होता है कि कंसोलिडेशन के अंदर क्या होगा, जो एक्सेस Pore Water Pressure है या फिर पोर्स में जो पानी प्रेजेंट है वो बाहर जाएगा, तो डिसिपेशन होगा उसका, dissipation of excess pore water pressure generated due to increase in stress और अदरवाइज किसी भी कारण से, जिस कारण से वो जनरेट हो रहा था एक्सेस Pore Water Pressure, वो धीरे धीरे डिसिपेट होगा। टाइम डिपेंडेंट प्रोसेस है, इसके कारण सेटलमेंट आ जाएगा।
कितनी परमिएबिलिटी है इसके ऊपर डिपेंड करेगा। जितना ज्यादा soil की परमिएबिलिटी है उतने जल्दी पानी जो है वहां से बाहर निकल पाएगा उसमें से, और उतना ही सेटलमेंट आ पाएगा। थिकनेस ऑफ लेयर कितनी है, उस लेयर की थिकनेस कितनी है, पानी को बाहर निकलने के लिए कितने दूर ट्रेवल करना है। अगर आप बात करें कि एक ऐसी क्ले की लेयर थी, जनरली जब भी हम ये कंसोलिडेशन की प्रॉब्लम्स देखेंगे उनमें आपको क्ले वर्ड दिखेगा, क्योंकि क्ले की परमिएबिलिटी ही कम होती है, पोर्स बहुत ज्यादा होते हैं इसमें, porosity बहुत होती है, लेकिन परमिएबिलिटी कम होती है। तो वॉइड्स में पानी खूब सारा है लेकिन बाहर जाने के लिए वो वॉइड्स कनेक्टेड नहीं है इतने अच्छे से। तो परमिएबिलिटी कम होने के कारण हम इसके अंदर कंसोलिडेशन समझते हैं कि हाँ इसके ऊपर जब स्ट्रेस लग रहा है, इसके ऊपर और भी कोई लेयर्स हो सकती हैं। मान लीजिए यहां पर भी सैंड की लेयर थी, यहां पर भी सैंड की लेयर थी, तो अब अगर इस क्ले की थिकनेस जो है वो बहुत ज्यादा होती तो कोई वाटर का मॉलिक्यूल जो यहां प्रेजेंट था उसको ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता इस क्ले की लेयर से बाहर निकलने के लिए, फिर सैंड से तो वो और जल्दी बाहर निकल जाता। तो थिकनेस ऑफ लेयर के ऊपर भी डिपेंड करेगा, थिकनेस कम है ज्यादा है, किस तरफ ड्रेनेज हो सकता है। ड्रेन कर देना मतलब वॉशिंग मशीन से पानी आप बाहर निकालते हैं तो आप क्या कह देते हैं, ड्रेन कर दो उसको, क्या कर देते हैं हम, ड्रेन कर देते हैं। आपके एसी जो होता है उसमें से जो पानी बाहर निकलता है वो क्या कैसे निकलता है, आप कहते हैं पानी ड्रेन आउट हो रहा है, बाहर निकल रहा है। तो वैसे ही हम क्या करते हैं यहाँ पर ड्रेनेज होता है इसका, इसमें से वाटर ड्रेन आउट हो जाएगा। तो जब ड्रेन होगा, बाहर होगा, तो ड्रेनेज कौन सी तरफ हो रहा है, एक तरफ हो रहा है या फिर इसके नीचे भी जो लेयर प्रेजेंट है उसके थ्रू भी ड्रेनेज हो रहा है। तो सिंगल ड्रेनेज है, डबल ड्रेनेज है, इनके ऊपर भी डिपेंड करता है कि सेटलमेंट में कितना टाइम लगेगा। मैग्नीट्यूड ऑफ स्ट्रेस इंक्रीज, कितना स्ट्रेस आपने लगाया है उसके ऊपर भी सेटलमेंट जो है डिपेंड करता है। तो ये प्राइमरी सेटलमेंट हो गया। तीन सेटलमेंट थे, immediate, primary, secondary. Immediate air expel होने के कारण, primary excess pore water pressure expel होने के कारण। फिर आता है सेकेंडरी सेटलमेंट। सेकेंडरी सेटलमेंट क्या होता है कि ओवर द टाइम जब दोनों शुरू के दोनों सेटलमेंट हो चुके होते हैं, चाहे एक्सेस Pore Water Pressure भी जीरो हो गया है, सारी की सारी एयर भी एक्सपेल हो गई है, लेकिन विद टाइम क्या होता है, धीरे धीरे soil के पार्टिकल्स जो है उनके अंदर रीअरेंजमेंट होता है, जिनके कारण और फर्दर सेटलमेंट हमें देखने को मिलता है, जिससे कि soil के पार्टिकल्स जो होते हैं यानी कि सॉलिड जो होते हैं वो और बेहतर और स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर चले जाते हैं, जिनसे कि हमें थोड़ा और सेटलमेंट देखने को मिलता है, जिसे हम बोलते हैं secondary settlement. So compaction of soil does not stop when the excess pore water pressure is dissipated to zero. Excess pore water pressure अगर जीरो तक हो जाए तब भी उसके अंदर सेटलमेंट जो है वो आती रहती है, but continue at a gradual decreasing rate. Decreasing rate हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है। जैसे मान लीजिए शुरुआत में सेटलमेंट इमीडिएट वाला तो आपको हाथों हाथ दिखेगा, फिर primary settlement over the time धीरे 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 थिकनेस कम हुई, फिर सेकेंडरी सेटलमेंट जो होगा जब प्राइमरी सेटलमेंट तक हो चुका है तो सेकेंडरी जब शुरू हुआ है तो शुरू शुरू में तो सेकेंडरी सेटलमेंट थोड़ा सा ज्यादा होगा, फिर वो भी धीरे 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 रिड्यूस हो जाएगा, लेकिन ओवर द टाइम थोड़ा थोड़ा होता जाएगा यहाँ पर। तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है कि continue at a gradual decreasing rate.
धीरे धीरे होता रहेगा थोड़े थोड़े अमाउंट में, और वो जो रेट है उसके सेटलमेंट का, क्योंकि ऑब्वियसली कितना और ज्यादा कॉम्पैक्ट फॉर्म में वो जा सकता है, बहुत कम जाएगा, बहुत स्मॉल अमाउंट से जाएगा बाद में, क्योंकि ऑलरेडी इसका इतना सेटलमेंट हो चुका है soil का। Secondary consolidation is due to gradual readjustment of clay particles into more stable configuration. Secondary settlement starts after primary consolidation. और ये जो भी सेटलमेंट्स पढ़ते हैं वो थोड़ी थोड़ी स्ट्रेस इंक्रीमेंट्स के लिए हम बात करते हैं। अब आते हैं वन डायमेंशनल कंसोलिडेशन के ऊपर कि एक डायरेक्शन में कंसोलिडेशन करवा रहे हैं, सिर्फ वन डायमेंशनल कंसोलिडेशन की बात करते हैं। वन डी कंसोलिडेशन का मतलब एक डायरेक्शन में ही बात कर रहे हैं। आपने क्या किया, एक वाटर बाथ कंसीडर कर लिया, इस वाटर बाथ के अंदर आपने यहां पर एक पोरस स्टोन रखा, स्टार्टिंग में एक पोरस स्टोन ले लिया, इसके ऊपर जो soil जिसका कंसोलिडेशन पढ़ना है, जिसका कंसोलिडेशन हमें चेक करना है, वो हमने यहां पर रख लिया। फिर इसके अराउंड हमने क्या कर दिया, एक कन्फाइनिंग रिंग प्रोवाइड कर दी। इसके अराउंड क्या कर दिया, एक कन्फाइन कर देने वाली रिंग प्रोवाइड कर दी। ये कन्फाइनिंग रिंग क्या करेगी, इस साइडवेज डायरेक्शन में soil को एक्सपेंड नहीं होने देगी, इसके अंदर ही ये रहेगा soil सैंपल यहां पर। तो नीचे पोरस स्टोन है, ऊपर भी इसके हमने एक पोरस स्टोन रख दिया, इस soil सैंपल के ऊपर नीचे पोरस स्टोन प्रेजेंट है और बीच में यहां पर हमारा soil सैंपल आ गया जिसको कन्फाइन कर रखा है एक कन्फाइनिंग रिंग से। इसके ऊपर क्या करेंगे हम, यहां पर लोड लगाएंगे। इसके ऊपर हम क्या करेंगे, लोड लगाएंगे। और डायल गेज हमें क्या बताएगा कि कितना सेटलमेंट आया है। डायल गेज हमें क्या बता देगा, कितना सेटलमेंट आया है, ये हम चेक कर सकते हैं। और लोडिंग जो होगी, लोडिंग जितना आप स्ट्रेस लगा रहे हैं तो कितना स्ट्रेस लगाने पर आपको कितना सेटलमेंट देखने को मिलेगा। तो अब सेटलमेंट जो आएगा, क्योंकि कंसोलिडेशन पढ़ रहे हैं तो कंसोलिडेशन का मतलब soil जो है वो सैचुरेटेड है, soil के अंदर सिर्फ सॉलिड और वाटर प्रेजेंट है। तो जब सैचुरेटेड है वाटर ही बाहर निकल सकता है, तो इन पोरस स्टोन के थ्रू वो वाटर जो है यहां पर बाहर निकल जाएगा, इन पोरस स्टोन के थ्रू वाटर बाहर निकलेगा। अब अगर आप बात करते हैं कि change in volume with respect to original volume जो आएगा हमारा, कितना वॉल्यूम के अंदर इसके अंदर रिडक्शन आएगा, इस अपरेटस का नाम होता है ओइडोमीटर। इस अपरेटस का नाम क्या है, ओइडोमीटर होता है। तो कितना change in volume with respect to original volume आएगा, ये हमारे पास आता है कि change in void ratio upon one plus original void ratio. Change in volume upon original volume जो होता है वो change in void ratio upon one plus original void ratio के बराबर आता है।
अब वॉल्यूम जो है वो किसके बराबर होगा, जितना इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा मल्टीप्लाइड बाय इसकी हाइट, ओरिजिनल थिकनेस जो है इस लेयर की कितनी होगी उससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो एरिया इनटू थिकनेस, कितना चेंज इन वॉल्यूम आया वो किसके बराबर होगा, चेंज इन थिकनेस या फिर जो सेटलमेंट आया है मल्टीप्लाइड बाय इट्स एरिया। तो हम यहां से ये बोल सकते हैं कि चेंज इन थिकनेस या फिर settlement upon original height is equal to change in void ratio upon one plus original void ratio. Clear? Relationship कैसे आया? रिलेशनशिप ऐसे आया, चेंज इन void ratio की बात कर, हम change in volume upon original volume की बात कर रहे हैं। अब आपको सिंपल सॉलिड्स जो है उनका वॉल्यूम सेम करना है। आपको क्या करना है कि वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स जो है वो सेम रहेगा। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड सेम रहने का मतलब क्या होता है, जब हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि वॉल्यूम जो है सॉलिड्स का अगर आपको पता करना है तो volume of solid is equal to total volume upon one plus void ratio, ऐसा कह सकते हैं हम, ऐसा रहेगा। तो आप अगर ये कह देते हैं कि बाद में वॉल्यूम जो है वो V1 हो गया, शुरू में V naught था, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं कि शुरू में V1 V naught अगर था और बाद में V1 हो गया अपॉन V naught, इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसमें आप यहां पर इनके सॉलिड्स को इक्वेट करवा सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स को आप किस तरीके से लिख सकते हैं, अगर फर्स्ट केस की बात करेंगे तो V naught upon E naught लिख सकते हैं, ठीक है, शुरू में जो था, फिर उसके बाद सेटलमेंट होने के बाद जो वॉल्यूम आया वो आपके पास वन प्लस ई वन इस फॉर्म में आप लिख सकते हैं। दोनों को आप यहां पर वैल्यूज को पुट कर दीजिएगा, आपको सेम एक्सप्रेशन मिल जाएगा। हाँ, इंपॉर्टेंट तो ये फॉर्मूला है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, जिसमें चाहे आप SSC के कह लीजिए कह लीजिए ईएससी के कह लीजिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये फॉर्मूला है, बहुत जगह यूज आएगा। पूरे चैप्टर का इंपॉर्टेंट सबसे स्टार्टिंग में ही फॉर्मूला ये कह लीजिए।
ठीक है, इसमें आप पुट कर सकते हैं, आप V1 की वैल्यू पुट कर दीजिएगा in terms of V naught, V1 की values in terms of V naught आप पुट कर दीजिएगा। V1 equals to आ जाएगा आपके पास V naught into 1 plus E one upon 1 plus E naught, चाहे ऐसे रख लीजिए, कैसे भी आप वैल्यूज पुट करेंगे आपके पास वही आ जाएगा change in void ratio upon 1 plus original void ratio. ये इसमें पुट कर दीजिए। ठीक है, आगे बढ़े तो ये हमारे पास आ गया फॉर्मूला जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत सिंपल से क्वेश्चन। अगर हम बात करें इंजीनियरिंग सर्विसेज के भी तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे गए। Natural void ratio of a saturated soil strata 3 metre thick, यानी कि यहाँ पे आपको थिकनेस जो ओरिजिनल दे रखी है वो कितनी, 3 मीटर दे रखी है। ओरिजिनल void ratio जो आपको दे रखा है वो ओरिजिनल void ratio दे रखा है 0.90। The final void ratio of the clay at the end of consolidation is expected to be, E1 की बात करें तो वो आपके पास हो जाएगा 0.71। The total consolidation settlement of the clay strata is, आपको डेल्टा H की वैल्यू पता करनी है तो delta H upon H is equal to change in void ratio upon 1 plus original void ratio. तो यहां से आप डेल्टा H की वैल्यू बता सकते हैं। चेंज इन void ratio तो 0.90 minus 0.71 upon 1 plus original void ratio, और H उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। जिस वैल्यू के अंदर आप H की, जिस यूनिट में आप H की वैल्यू लिखेंगे उसी में डेल्टा H आ जाएगा। अगर 3 मीटर लिख रहे हैं तो 3 मीटर आ जाएगा, अगर 300 सेंटीमीटर लिख रहे हैं तो आंसर सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो यहां से डेल्टा H की वैल्यू आएगी आपके पास 0.3 मीटर आएगी, जिसे आप लिख सकते हैं 30 सेंटीमीटर। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चन सिंपल डायरेक्ट फॉर्मूले बेसिस के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। The change that takes place during the process of consolidation, consolidation का जो प्रोसेस है उसमें होता क्या है? कंसोलिडेशन के प्रोसेस के अंदर धीरे धीरे over the time pore water pressure reduce होता जाता है। अगर Pore Water Pressure रिड्यूस हुआ, अगर ये रिड्यूस हुआ तो क्या हो जाएगा, एक्स जो आपका इंक्रीज हो जाएगा Effective Stress के अंदर, effective stress would increase, very simple.
Next, a decrease in pore water pressure and increase in effective pressure. The initial and final void ratios of a of a clay sample in a consolidation test are 1 and 0.5 respectively. If the initial thickness of the sample is 2.4 centimeter, then its final thickness will be. The initial and final void ratio of a clay consolidation test के अंदर आपको दे रखी है E naught की वैल्यू, E1 की वैल्यू दे रखी है। If the initial thickness of the sample is 2.4 centimeter, initial thickness आपको दे रखी है 2.4 centimeter, then its final thickness will be. पहले पता कर लेते हैं कि सेटलमेंट कितना है। Delta H upon H is equal to delta E upon one plus E naught. Delta H की वैल्यू क्या आ जाएगी? Change in void ratio, change in void ratio क्या आ गया? One minus point five upon one plus one. Clear? Multiplied by 2.4 centimetre. तो यहां से आपके पास आ जाता है 0.6 आएगा, 0.6 सेंटीमीटर। पर ऐसा तो कुछ ऑप्शन है ही नहीं। अगर ऑप्शन में हो भी 0.6 तो भी टिक नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि आपसे सेटलमेंट नहीं पूछा है उसने। उसने ये पूछा है कि अगर कोई सैंपल है, उस सैंपल की इनिशियल थिकनेस आपको दे रखी है, इनिशियल थिकनेस है 2.4 सेंटीमीटर और अब उसके अंदर सेटलमेंट आ गया। सेटलमेंट आने का मतलब कि वो यहां से डेल्टा एच की वैल्यू हमने कैलकुलेट की, तो डेल्टा एच की वैल्यू जो आई हमारे पास, वो डेल्टा एच की वैल्यू आई 0.6 सेंटीमीटर। तो आपने सेटलमेंट बताना हो तो कहेंगे कि 0.6 सेंटीमीटर, लेकिन क्वेश्चन में पूछा है कि फाइनल थिकनेस क्या होगी इस सैंपल की। तो अब ये थिकनेस जो फाइनल बच गई ये कितनी हो जाएगी? 24 माइनस 0.6, तो 1.8 सेंटीमीटर इसकी फाइनल थिकनेस हो जाएगी। क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है, तो फाइनल थिकनेस बताने के लिए आप क्या कहेंगे?
Final thickness will be original thickness minus जो सेटलमेंट आया है। अब यहां पर एक फार्मूला भी बनता है, फार्मूला बनता है तो अगर आपको ओरिजिनल थिकनेस की टर्म्स में इसको कैलकुलेट करना है तो डेल्टा एच की जगह आप H minus delta H upon H इस फॉर्म में फार्मूला याद करें, फिर उसके बाद उस एच को भी आप इधर ले जाएं, फिर इनकी टर्म्स में एक्सप्रेस करें। तो नो, सिंपल कम फार्मूले याद रखो, उन्हीं से उनको यूज करना अलग अलग हमें आना चाहिए तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा रादर देन कि हम ज़बरदस्ती अलग अलग फार्मूले बनाएं, एक ही चीज़ के दो तीन फार्मूले हो जाएं, फिर उन्हीं के प्लस माइनस में हम कंफ्यूज होते हुए जा रहे हैं। नेक्स्ट, अब बात करते हैं फिर से वन डायमेंशनल कंसोलिडेशन की। वन डायमेंशनल कंसोलिडेशन जो अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा, जिसका फॉर्मूला हमने delta H upon H equals to delta E upon one plus original void ratio, ये हमने पढ़ा। इसी के बारे में बात कर रहे हैं कि इसके अंदर हम क्या करते हैं, धीरे धीरे वर्टिकल स्ट्रेस जो है वो लगाएंगे और थोड़े थोड़े इंक्रीमेंट करेंगे हम। पहले स्ट्रेस लगा दिया, फिर उसको छोड़ दिया, सेटल होने दो, फिर थोड़ा और स्ट्रेस बढ़ा दिया, फिर उसको छोड़ दिया और सेटल होने दो। तो इस तरीके से हम उसको धीरे धीरे कंसोलिडेट कराते हैं। और इस टेस्ट की बात करें अगर हम, तो यूजुअली उसको हम 24 आवर्स तक छोड़ देते हैं। स्ट्रेस लगाया, फिर 24 आवर्स छोड़ दो, फिर स्ट्रेस लगाया, थोड़ा और बढ़ा दिया, फिर 24 आवर्स छोड़ दो, ऐसे। तो soil is loaded in increment of vertical stress, vertical direction में स्ट्रेस लगा रहे हैं और हर एक इंक्रीमेंट के साथ साथ soil को समय दे रहे हैं हम कि वो उसके अंदर से Pore Water Pressure डिसिपेट हो जाए। यूजुअली 24 आवर्स तक हम वेट करते हैं। यहाँ पर जो रीडिंग आएगी कंप्रेशन की, जैसे ही लोड लगाया तो आपको पता लग जाएगा कि कितने टाइम के अंदर कितना सेटलमेंट आया, लोड लगाने के बाद कितने टाइम में कितना सेटलमेंट आया। जैसे कह लीजिए कि अगर हम एक पर्टिकुलर लोड इंक्रीमेंट अब किया, फिर 24 आवर्स बाद नेक्स्ट इंक्रीमेंट किया, तो इस 24 आवर के ड्यूरेशन के अंदर कितना सेटलमेंट आ गया। तो हमें टाइम के साथ साथ टाइम रेट ऑफ कंसोलिडेशन पता लग रहा है, टाइम के साथ साथ कितना कंसोलिडेशन आता जा रहा है, ये हम वहां पर ऑब्जर्व करते रहते हैं। यहां पर at the end of increment of period when excess pore water pressure is completely dissipated, applied pressure becomes equal to effective stress in the specimen। अर्थात कि अगर Effective Stress हम कहते हैं कि वो total minus pore water pressure है, जब pore water pressure completely dissipate हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, टोटल स्ट्रेस जो है Effective Stress अप्लाइड स्ट्रेस के बराबर हो जाएगा। तो ये हम बोल सकते हैं।
The 24 hours reading give the final compression under each stress increment. अब लोड लगाया, फिर 24 आवर्स बाद जो है रीडिंग ऑब्जर्व कर लेंगे और फिर से लोड लगा देंगे और ज़्यादा लोड इंक्रीज कर देंगे। तो इस तरीके से हम उनकी रीडिंग्स को ऑब्जर्व करते हैं। After the first increment of 24 hours, next increment is applied and same procedure is repeated. यहां पर इंक्रीमेंट होगा। The results obtained from oedometer test is plotted in terms of void ratio at the end of each stress increment against corresponding effective stress. Void ratio versus log of stress में हम इसको प्लॉट करते हैं या फिर log of effective stress की टर्म्स में हम इसको प्लॉट करते हैं। हमें जो ग्राफ देखने को मिलता है वो कुछ इस नेचर का होता है और इस नेचर में भी हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं। कैसे ऑब्जर्व कर रहे हैं कि स्ट्रेस बढ़ाओ, स्ट्रेस बढ़ाओ, स्ट्रेस बढ़ाते गए, बढ़ाते गए। तो void ratio ऑब्वियस सी बात है कि जैसे जैसे स्ट्रेस बढ़ाएंगे void ratio रिड्यूस होगा। शुरू में बहुत जल्दी रिड्यूस होगा, फिर जैसे जैसे पार्टिकल्स कॉम्पैक्ट ऑलरेडी हो चुके हैं तो अब और धीरे धीरे होगा, इस रेट से होगा। तो जब तक लोड बढ़ा रहे थे तब तक तो void ratio रिड्यूस हो रहा था। फिर हम क्या करते हैं, अगर लोड को रिड्यूस करना शुरू कर दें, जैसे हम यहां पर कर्व में बात करें तो यहां तक लोड बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, तो इस पॉइंट तक तो लोड को हमने बढ़ाया तो void ratio रिड्यूस हुआ। फिर हमने क्या कर दिया, लोड को रिड्यूस करके देखा, लोड को यहां से कम करके लेके आए, लोडिंग जो थी या फिर स्ट्रेस जो था उसको यहां से कम करके लेके आए। तो पहले तो ग्राफ जो था वो ऐसे चला, void ratio रिड्यूस हो रहा था, हो रहा था जब तक स्ट्रेस बढ़ा रहे थे। अगर स्ट्रेस रिड्यूस कर दिया उसके बाद हमने, तो भी क्या हो जाता है यहां पर उस लेवल तक वापस ये ग्राफ ऐसे ही नहीं जाता है, वापस ये ग्राफ यहां पर इस पॉइंट पर नहीं जाता है, ये void ratio जो है कुछ कम रिकवर होता है यहाँ पर। वो पार्टिकल्स जो हैं उतना void ratio वापस नहीं जाएंगे, उस पॉइंट के ऊपर वापस नहीं जाएंगे जिस पॉइंट पर शुरू में स्ट्रेस था। मैं कहना ये चाहता हूं कि जब स्ट्रेस बढ़ाया यहां तक, तो जब स्ट्रेस की वैल्यू यहां तक पहुंची थी तब तक void ratio रिड्यूस हो गया, ठीक थी बात। लेकिन अब स्ट्रेस को हम यहां से वापस कम करके ले जा रहे हैं इस लेवल पर, तो जब इस लेवल पे स्ट्रेस था तो शुरू में जब void ratio रिड्यूस होता आ रहा था तब void ratio की वैल्यू यहां कुछ मिली थी हमें इनिशियली, let us से E1 बोल देते हैं। और अब जब वापस से यहां पर स्ट्रेस को बढ़ाकर फिर रिड्यूस किया हमने, स्ट्रेस को वापस इधर लेके गए, इसे कह देते हैं सिग्मा वन से, तो स्ट्रेस वापस सिग्मा वन पे अगर हम लेके गए तो अब आपको यहां पर void ratio जो है वो E1 के बराबर नहीं मिलेगा, उससे कम मिलेगा, E2 मिलेगा यहां पर, उतना void ratio आपको यहां पर नहीं देखने को मिलेगा।
क्लियर? तो इस कर्व के अंदर हम यहां पर क्या-क्या बातें दिखा रहे हैं। एक कि यहां पर स्ट्रेट लाइन मिलती है, जब तक हम लोडिंग कर रहे हैं तो पहले स्ट्रेट लाइन लोडिंग कर रहे हैं, लोड बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, फिर उसके बाद क्या कर रहे हैं हम अनलोड कर रहे हैं। ये जो नीचे वाला कर्व दिखाई दे रहा है आपको यहां पर सब, ये नीचे वाला पोर्शन, ये क्या कर रहे हैं, अनलोड कर रहे हैं हम यहां पर, और फिर से यहां आने के बाद फिर से स्ट्रेस बढ़ाएंगे तो फिर रीलोड कर रहे हैं हम यहां पर। तो क्या क्या पोर्शन हुए, स्टार्टिंग में यहां से लेके यहां तक लोडिंग हो रही थी, ये लोडिंग चल रही थी यहां से लेके यहां तक, फिर उसके बाद अनलोड करना शुरू किया, स्ट्रेस हटाना शुरू कर दिया हमने, और फिर फिर से स्ट्रेस लगाना शुरू कर दिया, तो रीलोड करना हमने शुरू कर दिया। तो इसके अंदर आपको ये कर्व जो है कुछ इस तरीके से यहां पर देखने को मिलेगा, उसी लेवल पर वापस void ratio नहीं जाता है। NC soil, normally consolidated soil, normally consolidated soil कौन सी soil होती है? एक होती है नॉर्मली कंसोलिडेटेड, एक होती है ओवर कंसोलिडेटेड। नॉर्मली कंसोलिडेटेड का मतलब होता है कि जो भी स्ट्रेस लगा रहे हैं वो आज उसके ऊपर मैक्सिमम है, ठीक है, जो भी स्ट्रेस लगा रहे हैं वो आज उसके ऊपर क्या है, मैक्सिमम स्ट्रेस लग रहा है। अब दो प्रकार के बच्चे होते हैं, एक प्रकार के दोस्त वो होते हैं जो कि अभी जस्ट उनका डिप्लोमा ख़त्म हुआ है या जस्ट जो है कॉलेज लाइफ ख़त्म हुई है, तो अब पता चला है कि हाँ रियल वर्ल्ड क्या है, तैयारी कैसे करनी है, तो आज जो उनके ऊपर स्ट्रेस लग रहा है वो मैक्सिमम वाला स्ट्रेस है। आज जो वो ऑब्जर्व कर रहे हैं उतना स्ट्रेस उन्होंने पहले ऑब्जर्व नहीं किया। एक दोस्त वो है जिसे एक साल हो गया है, डेढ़ साल हो गया है तैयारी करते करते, और उसने बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, अलग अलग एग्जाम्स देखे हैं, तीस अक्टूबर वाला SSC je देखा है, तो ऐसे मतलब काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स देख चुके हैं। तो एट प्रेजेंट जो उनके ऊपर स्ट्रेस है उससे ज़्यादा स्ट्रेस वो पास्ट में बियर कर चुके हैं, तो वो ओवर कंसोलिडेटेड है ऑलरेडी। जो प्रेजेंट में जो उनके ऊपर स्ट्रेस है उससे ज़्यादा स्ट्रेस उन्होंने पास्ट में देखा हुआ है। तो वैसे ही soil के केस में बात करते हैं, तो soil के केस में एक होती है नॉर्मली कंसोलिडेटेड, एक होती है ओवर कंसोलिडेटेड। ओवर कंसोलिडेटेड का एग्जाम्पल क्या है कि मान लीजिए आपके यहाँ पे कोई हिल था, ठीक है, अब हिल जब था, इस हिल के ऊपर अब आपका मन किया कि यहाँ पे कोई रिजॉर्ट बनाते हैं, या फिर आपने कुछ कुछ वहां पर एडवेंचर स्पोर्ट्स बनाना है, आपको पैसे वाली पार्टी है, तो आपने क्या कर दिया, यहाँ से ये इतनी soil ऊपर की हटा दी, पहले ये एग्जिस्ट कर रही थी, ये soil हटा दी। तो अब जब ये soil हट चुकी है तो अब कुछ इस तरीके से यहाँ की जगह बन चुकी। तो पहले जो इसके ऊपर स्ट्रेस लग रहा था, जितना अमाउंट का स्ट्रेस इस soil के ऊपर लग रहा था, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर वेट था ना, तो ये ऊपर वाला वेट आपने हटा दिया है, ऊपर वाली soil आपने हटा दी, तो प्रेजेंट जो इसके ऊपर स्ट्रेस लग रहा है वो उतना नहीं है जितना इसने पास्ट में बियर किया था। तो इस soil को आप क्या बोलेंगे कि ये ओवर कंसोलिडेटेड है, पास्ट में इसने बहुत ज्यादा लोड बियर किया हुआ है। और नॉर्मली कंसोलिडेटेड मतलब जो प्रेजेंट में उस पर जो स्ट्रेस लग रहा है वो मैक्सिमम है। Normally consolidated soil, a soil is said to be normally consolidated when Existing effective stress is maximum that it has ever experienced in the history. Past में जितने भी स्ट्रेसेस लगे हैं उसके ऊपर आज के समय जो लगा है वो उसका मैक्सिमम है। ठीक है, नॉर्मली कंसोलिडेटेड बोलते हैं, शॉर्ट में इसको एनसी soil बोल देते हैं। The soil is said to be over consolidated. Over consolidated तब बोलेंगे जब पास्ट में इसने जो स्ट्रेस बियर किया है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू जो प्रेजेंट में इसके ऊपर लग रहा है। The soil is said to be over consolidated when existing effective stress is less than the stress that it has experienced in past. तो इसका एग्जाम्पल वही हो सकता है जैसा कि हमने बात की कि लैंडस्लाइड हो गया, कोई एक पर्टिकुलर जगह से यहाँ पर ये soil का मास यहाँ से हट गया, मान लीजिए कुछ इस तरीके से, ये इतना पोर्शन ऐसे स्लाइड करके नीचे आ गया, तो बाद में इस लेवल के ऊपर यहाँ की जो soil है उस पर उतना स्ट्रेस नहीं लग रहा होगा जितना पास्ट में उसके ऊपर लगा। ठीक है, आगे बढ़े। UP triple S C previous year questions करिए, रिवाइज करिए मैक्सिमम से मैक्सिमम, जितना ज़्यादा रिवाइज कर लेंगे, जितना ज़्यादा आपको लग जाए कि ये पढ़ पढ़ के तो मैं बोर हो गया, कि ये इतनी बार ये फॉर्मूला, इतनी बार ये चीज़ें जो है मैंने याद कर ली है तो मुझे आती हैं, तो वहाँ तक रिवाइज कर दीजिए। The maximum value of stress, जो पास्ट में उसने मैक्सिमम स्ट्रेस बियर किया हुआ है उसको क्या बोलते हैं? ये प्री कंसोलिडेटेड स्ट्रेस है। वो क्या बोलते हैं हम? प्री कंसोलिडेशन स्ट्रेस बोल देते हैं उसे, सिग्मा सी बार से उसे डिनोट करते हैं, प्री कंसोलिडेशन स्ट्रेस। क्लियर? आगे चलते हैं। ओवर कंसोलिडेशन किस कारण से हो सकता है? इरोजन ऑफ ओवरबर्डन, जैसा कि हमने अभी बात की थी कि यहाँ पर कोई soil है उसका ये इतना पोर्शन हट चुका, तो ये ओवरबर्डन इसके ऊपर से हट चुका है यहाँ पर, इसके कारण ओवर कंसोलिडेशन हो सकता है। Permanent rise of ground water table, ground water table rise कर गया, ग्राउंड वाटर टेबल राइज कर गया का मतलब है कि अगर आप मान लीजिए कोई एक पॉइंट था यहाँ पर, इस पॉइंट से नीचे ग्राउंड वाटर टेबल एग्जिस्ट कर रही थी पहले, तो इस वाटर से, इस सॉरी इस पॉइंट ए से ग्राउंड वाटर टेबल जो थी वो नीचे एग्जिस्ट कर रही थी। तो शुरुआत में इनिशियली जो स्ट्रेस था, इनिशियली जो Effective Stress था वो किसके बराबर, total minus pore water pressure. और शुरुआत में तो Pore Water Pressure जीरो था क्योंकि ग्राउंड वाटर टेबल इससे नीचे एग्जिस्ट कर रही थी। अब ग्राउंड वाटर टेबल अगर ऊपर आ जाती है, अगर ग्राउंड वाटर टेबल ऊपर चली आती है तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर Pore Water Pressure का कंपोनेंट भी आ जाएगा। तो बाद में जो Effective Stress हुआ वो बाद में Effective Stress, क्योंकि ये यू की वैल्यू जो है कुछ इंक्रीज हो गई जीरो से, तो यहाँ पर Effective Stress जो फाइनल वाला है वो रिड्यूस हो गया, तो बाद में स्ट्रेस उस पर कम लग रहा है। तो पहले इनिशियली स्ट्रेस जो था वो टोटल स्ट्रेस के बराबर ही था और अब उसमें से कुछ क्वांटिटी कम हो गई है, तो आप ये कह सकते हैं कि इनिशियल के कंपैरिजन में बाद में जब ग्राउंड वाटर टेबल राइज कर गई तो Effective Stress जो है वो क्या कर गया, रिड्यूस कर गया। Effective Stress रिड्यूस हो गया, यानी कि अब जो उसके ऊपर स्ट्रेस लग रहा है वो कम लग रहा है एज कंपेयर टू पास्ट। तो इसके कारण भी वो soil हम कह सकते हैं ओवर कंसोलिडेटेड है, पास्ट में ज्यादा स्ट्रेस था उसके ऊपर as compare to present. Melting of ice sheet, ice sheet से क्या फर्क पड़ जाएगा, उसका कितना ही वेट होगा। तो यहाँ पर इसकी बात नहीं कर रहे हैं कि हमारे यहाँ सर्दियों में जो ग्रास के ऊपर थोड़ा बहुत हल्की फुल्की जो वहाँ पर जो आपको देखने को मिलती है, ग्लेस मिलती है, या फिर ये कह लीजिए कि जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं मॉइस्चर के वो अगर फ्रीज हो जाते हैं, उनकी बातें नहीं हो रही है। यहाँ पे बात हो रही है कि आप जैसे कनाडा जैसी कंट्री की अगर आप बात करें, या फिर ऐसी कंट्रीज जहाँ पर बर्फ़ गिरती है बहुत ज़्यादा, या फिर आइस बहुत ही कोल्ड वहाँ का क्लाइमेट है, तो ऐसे केसेस में बहुत ही थिकनेस मीटर्स ऑफ आइस जो है वो भी होती है वहाँ पर, तो उनके कारण पहले उसके ऊपर स्ट्रेस लग रहा है, बाद में वो मेल्ट हो गई। या फिर आप पोल्स पे बात कर लीजिए जहाँ बहुत ही ज़्यादा हमेशा ही वहाँ पर फ्रोज़न रहेगा, वहाँ आप ग्लोबल वार्मिंग के कारण पानी जो है वो मेल्ट होता जा रहा है। ठीक है, आइसलैंड। चलो ये बात हो गई। अब ओवर कंसोलिडेशन रेशियो क्या होती है? ओवर कंसोलिडेशन रेशियो होती है कि जितना उसमें पास्ट में जो स्ट्रेस लगा था मैक्सिमम वाला अपॉन प्रेजेंट में जो लग रहा है। तो आपको पता है कि अगर कोई soil जो है उस पर प्रेजेंट में अगर स्ट्रेस कम लग रहा है, यानी कि सिग्मा बार जो Effective Stress प्रेजेंट में जो लग रहा है वो कम लग रहा है, पास्ट में उस पर ज्यादा लगा है, तो अगर ओवर कंसोलिडेटेड soil है तो उसके लिए ओवर कंसोलिडेशन रेशियो की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन वन होगी, या ये वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होगी। इक्वल टू वन उसके लिए होगी कि उस soil जिसका प्रेजेंट का जो स्ट्रेस है वो मैक्सिमम है, तो ऐसे केस में तो वहां पर वैसे तो प्री कंसोलिडेशन स्ट्रेस जो है वो कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो ओवर कंसोलिडेशन रेशियो अगर हम बताएंगे तो वो ओवर कंसोलिडेटेड soil के लिए बताएंगे और वो वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी, क्योंकि कितना पास्ट में लगा अपॉन कितना प्रेजेंट में लग रहा है, तो पास्ट वाला ज्यादा था प्री कंसोलिडेशन स्ट्रेस जो था।
तो यहाँ तक तो कहानियों वाली बात आती है। न्यूमेरिक पोर्शन की बात करें तो न्यूमेरिक पोर्शन तो हमारा कहाँ तक खत्म हो जाता है, एक स्टार्टिंग का जो one D consolidation test, oedometer test जो हमारा था वहां तक रह गया। अब फिर से यहाँ पे न्यूमेरिक पोर्शन स्टार्ट होता है और इसके अंदर आपको यहाँ पर पांच फार्मूले याद रखने हैं जो लिमिटेड से इस चैप्टर से गिने चुने सात या आठ फार्मूले हैं, उसमें भी पूरा चैप्टर रैप अप हो जाएगा। बस पूरा प्रोसेस समझना है कि कैसे ये फार्मूले हैं हमारे पास, बाद में वो याद रखने हैं। तो टोटल दस मिनट लगेंगे इस चैप्टर को पूरा रिवाइज करने में। कंप्रेशन इंडेक्स जिसको सीसी से डिनोट करते हैं, और शॉर्ट नोट्स में नाम प्रॉपरली लिखें इनके, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाएगी आपको कि कंप्रेशन इंडेक्स क्या है। फिर उसके बाद आप बात करेंगे कि कंप्रेशन कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी क्या है, कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी क्या है। तो इस तरीके से थोड़े थोड़े रिलेटेड से वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे, तो इसीलिए इनको बार बार बोल के याद करेंगे आप तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। कंप्रेशन इंडेक्स सीसी से डिनोट करते हैं यहां पर, और ये स्ट्रेस रेंज के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। ग्राफ प्लॉट करते हैं हम E versus log of effective stress, E versus log of effective stress में हम इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं। ये अलग अलग soil के लिए अलग अलग वैल्यू इसकी रहती है। जितना ज्यादा कंप्रेशन इंडेक्स की वैल्यू, यानी कि जितना ज्यादा change in void ratio with respect to change in log of stress, तो उतना ही ज्यादा soil का डिफॉर्मेशन होगा वर्टिकल डायरेक्शन में, उतना ही ज्यादा उसका सेटलमेंट आएगा। Higher the value of CC, higher the vertical deformation of soil layer, उतना ही ज्यादा सेटलमेंट आएगा, ये कहना चाह रहे हैं। और सेटलमेंट को कैसे देख रहे हैं हम? सेटलमेंट को हम इसी प्रकार से तो देख रहे हैं कि void ratio कितना रिड्यूस हो रहा है, delta H upon H is equal to delta E upon one plus E naught. तो void ratio के रिस्पेक्ट में हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि एक डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में जो सेटलमेंट आ रहा है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, void ratio कितना रिड्यूस हो रहा है। तो जितना ज्यादा ये रिडक्शन, उतना ही ज्यादा ये चेंज आएगा, यहाँ पर चेंज इन void ratio, उतना ही ज्यादा सीसी आएगा, उतना ही ज्यादा वर्टिकल डायरेक्शन में soil का डिफॉर्मेशन हो रहा है। फॉर अनलोडिंग कर्व और expansion curve it is approximately a straight line. यहां पर ये स्ट्रेट लाइन मिलती है आपको नॉर्मली कंसोलिडेटेड soil के लिए, और इसका स्लोप जो है उसका नाम हम देते हैं एक्सपेंशन इंडेक्स, कि यहाँ पे आके soil सेटल हो रही थी, सेटल हो रही थी, यहां से आके ये वापस इस तरफ से यहाँ पे ये वापस आई जब, तो ये क्या हो रही थी यहाँ पर एक्सपेंड हो रही थी। कुछ एक्सपेंशन तो हुआ ना, यहां से लेके इसके लेवल तक आप देख लीजिए, यहां से इस लेवल तक अगर देखेंगे कुछ एक्सपेंशन तो आया, कुछ void ratio तो इंक्रीज हुआ, इसे एक्सपेंशन इंडेक्स हम बोल देते हैं। तो फॉर्मूला आपको याद रखना है बस, कंप्रेशन इंडेक्स का formula change in void ratio upon log of upon change in log of effective stress. तो ये आपके पास कंप्रेशन इंडेक्स का आता है। अगर आपको क्वेश्चन के अंदर वैल्यूज दे रखी हो void ratio की और Effective स्ट्रेसेस की, तो इस तरीके से कैलकुलेट करना है। अगर वैल्यू नहीं दे रखी हो आपको, वहां पर लिक्विड लिमिट दे रखी है, तो उस केस में आप एम्पेरिकल फॉर्मूले होते हैं जिनकी मदद से आप कैलकुलेट करेंगे सीसी। अगर अनडिस्टर्ब्ड क्ले है तो 0.009 लिक्विड लिमिट माइनस टेन, अगर रिमोल्ड कर दी उस क्ले को तो 0.007 लिक्विड लिमिट माइनस टेन।
तो ये तो क्ले के लिए है, सैंड के लिए क्यों नहीं पढ़ रहे हैं? तो कंसोलिडेशन चैप्टर पढ़ रहे हैं, कोर्स ग्रेन पार्टिकल्स जो है उनकी बात नहीं कर रहे हैं, उनके बीच में परमिएबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, जैसे ही फोर्स लगाएंगे वाटर जा सकता है कम टाइम में भी वहां से बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे बात हो रही है फाइन ग्रेन पार्टिकल्स की, छोटे पार्टिकल्स की, क्ले की, जिनकी परमिएबिलिटी बहुत कम होती है। porosity ज़्यादा है लेकिन परमिएबिलिटी कम है, वॉइड ज़्यादा है उसके अंदर लेकिन वॉइड्स कनेक्टेड नहीं है इतने अच्छे से कि उनके थ्रू पानी वहां से ट्रेवल कर जाए। तो क्ले की बातें कर रहे हैं इसीलिए इस पूरे चैप्टर के अंदर। Undisturbed clay, remoulded clay, 0.009 liquid limit minus ten, 0.007 liquid limit minus seven. तो ये हम यहां पर पढ़ते हैं किसके लिए, नॉर्मली कंसोलिडेटेड soil और जो रिमोल्डेड है या डिस्टर्ब्ड है उसके लिए, अनडिस्टर्ब्ड के लिए इस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट टर्म आती है कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी, एवी से डिनोट करते हैं। कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी में जो कर्व आता है वो आता है Effective Stress का, लॉग नहीं यूज करते बस यहां पर। तो सिंपल इसका जो स्लोप होगा, या फिर आप ये कह लीजिए कि change in void ratio upon change in effective stress. तो ये स्ट्रेस रेंज के ऊपर डिपेंड करता है, स्ट्रेस के ऊपर डायरेक्टली ये डिपेंड कर रहा है कि स्ट्रेस की रेंज जो है या फिर कितने स्ट्रेस के ऊपर आपको कितना चेंज इन void ratio देखने को मिल रहा है, तो इसके ऊपर ये डिपेंड कर रहा है। As the stress value increases the value of coefficient of compressibility decreases. Simple समझ में आ रहा है, जैसे जैसे स्ट्रेस बढ़ाएंगे वैसे वैसे void ratio जो है वो भी चेंज होता जाएगा, तो उसी अकॉर्डिंग ये वैल्यू जो आपकी है चेंज होगी यहाँ पर। तो स्ट्रेस वैल्यू जैसे जैसे इंक्रीज करेगी value of coefficient of compressibility decrease कर जाएगी, जितना ये इंक्रीज करेगा उतना ये रिड्यूस हो जाएगा। This is due to resistance to further compression. एक बार अगर हम बात करेंगे कि यहां पे देखिए, यहां पर अगर आप change in void ratio with respect to change in stress देखेंगे तो वो वैल्यू ज्यादा आएगी। यहां पे देखेंगे तो change in void ratio with respect to change in stress वो कम आएगा। सिंपल भाषा में ऐसे समझ लीजिए, जब स्ट्रेस लगा रहे हैं किसी soil पर तो शुरू में जब आपने स्ट्रेस लगाया तो ज्यादा वॉल्यूम चेंज देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू लेटर। तो बाद में क्योंकि ऑलरेडी पहले से काफी कंपेक्शन हो चुका है, अब आप उसको फर्दर अगर आप करना चाहेंगे तो वो उसको रेजिस्ट करने लग जाएगा। तो इसीलिए यहां पर इस लाइन का मतलब यह है, पॉइंट बी और पॉइंट सी आपसे ये कहना चाह रहा है कि अगर यहां पर void ratio, let us से कि void ratio शुरू में E1 था और वो E2 तक गया, जब आपने उसके अंदर स्ट्रेस जो है वो कितना लगाया, यहां पर इनिशियली आपने लगाया सिग्मा वन, फिर उसके बाद सिग्मा टू, तो इस चेंज इन स्ट्रेस के रिस्पेक्ट में यहां पर चेंज इन void ratio ज्यादा आया। इतना ही अमाउंट अगर मैं इसे कह दूं कि डेल्टा सिग्मा बार, इतना ही अमाउंट का चेंज अगर मैं यहां पर अप्लाई कर देता, इतना ही चेंज इन स्ट्रेस अगर यहां अप्लाई कर देता तो उतना चेंज इन void ratio मुझे नहीं मिलता। अगर मैं इसे E3 और E4 कहूं तो E3 माइनस E4 ये वैल्यू जो आएगी बहुत कम आएगी as compare to E1 minus E2।
इनके कंपैरिजन में ये वाली वैल्यू बहुत कम आएगी। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में चेंज इन जो void ratio है वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू जो लेटर होगा। ये ग्राफ void ratio और स्ट्रेस के बीच में रहेगा, Effective Stress के बीच में, और जो पिछला था हमारे पास कंप्रेशन इंडेक्स वाला वो लॉग के साथ रहेगा। नेक्स्ट सिंपल ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं ईएससी 1995 में इससे रिलेटेड। वॉइड प्रेशर डायग्राम या void stress diagram is shown in the given figure. The coefficient of compressibility is, change in void ratio clearly दिखाई दे रहा है, चेंज इन स्ट्रेस आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है, तो आपको कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी बताना है, एवी की value, change in void ratio कितना है, चेंज इन स्ट्रेस कितना है या Effective Stress कितना है। चेंज इन void ratio की बात करेंगे तो 0.7 माइनस 0.6, चेंज इन स्ट्रेस की बात करेंगे तो 17.5 माइनस 17, तो आ गया 0.1 बाय 0.5, तो 0.20। कंप्रेशन में क्योंकि लॉग वर्सेस Effective Stress, हम कंप्रेशन इंडेक्स में log of Effective Stress consider करते हैं। इस केस में यहाँ पर डायरेक्टली हम effective stress versus void ratio बता रहे हैं, तो इस केस में हम इनके चेंजेस को डायरेक्टली रिफ्लेक्ट करवा सकते हैं कि स्टार्टिंग में उसका चेंज और बाद में उसका चेंज कैसे आ रहा है। स्टार्टिंग में चेंज ज़्यादा देखने को मिलेगा, बाद में चेंज कम देखने को मिलेगा। तो स्ट्रेस की रेंजेस पे है, स्टार्टिंग लो स्ट्रेस रेंजेस पे आपको ज़्यादा चेंज दिखाई देगा, जैसे जैसे स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ जाएगी, बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो चेंज इन void ratio कम दिखाई देगा, इसीलिए स्ट्रेस रेंज पर ये डिपेंड कर रहा है। पिछले केस की बात करें कंप्रेशन इंडेक्स की, तो लॉग ऑफ Effective Stress के ऊपर वो डिपेंड कर रहा था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी में आपको बस इसको डिवाइड कर देना है 1 प्लस ओरिजिनल void ratio से। आपका एवी जो आया था इसको डिवाइड करना है 1 प्लस ओरिजिनल void ratio से, तो कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी एवी था, coefficient of volume compressibility AV upon 1 plus E naught है, बस इतना चेंज आ जाएगा आपके पास। और नेक्स्ट जो हमारे पास आता है, इसमें अगर आप एवी की वैल्यू पुट कर दें, change in void ratio upon change in effective stress, तो एमवी का फॉर्मूला हमारे पास कुछ ऐसा बन जाता है। कंप्रेशन मॉड्यूलस जो होता है वो 1 अपॉन वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी होता है, 1 अपॉन वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी होता है। अब बात करते हैं टाइम रेट ऑफ कंसोलिडेशन की। टाइम रेट ऑफ कंसोलिडेशन का मतलब समय के साथ साथ हाँ, ए वी और इनके ऊपर बहुत क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ये जितने भी पैरामीटर्स की बात करेंगे कंक्लूड करके लास्ट में गिने चुने हमारे पास सेवन एट या टेन फॉर्मूले जो है मैक्स टू मैक्स बन जाएंगे। छोटे छोटे फॉर्मूले भी अकाउंट करें तो, हालांकि काफी सारे इंटर रिलेटेड है उनमें से, तो इतने फॉर्मूले बन जाएंगे, उनसे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, चाहे मेंस की बात कर लीजिए चाहे ऑब्जेक्टिव की बात कर लीजिए। वैसे समझेंगे तो बहुत मुश्किल चैप्टर लगेगा कि पता नहीं इतने इतने बड़े बड़े क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन पे अगर आएंगे, लेकिन समझ समझ के करेंगे और फिर एक बार ये चीजें समझनी है, फिर डायरेक्ट फॉर्मूले याद करने हैं, तो आपके क्वेश्चन जो हैं वो बहुत ईजिली हो जाएंगे, क्योंकि जो चीज़ समझ रखी होती है हमने उसको अप्लाई करते टाइम पूरा प्रोसेस जो है पूरा पिक्चराइज हो रहा होता है कि क्या एक्चुअल में हो रहा है, कैसे सेटलमेंट हो रहा है, तो that becomes easy. Consolidation analysis कर रहे हैं। कंसोलिडेशन एनालिसिस का मतलब है यहां पर हम कैसे सेटलमेंट आ रहा है पानी के बाहर चले जाने से, Pore Water Pressure डिसिपेट हो जाने के कारण कैसे कंसोलिडेशन हो रहा है टाइम के साथ। तो टाइम रेट ऑफ कंसोलिडेशन हम यहां पर समझने की कोशिश कर रहे हैं। In consolidation analysis, rate of settlement is directly related to the rate of dissipation of excess pore water pressure. कोई soil की लेयर कितना सेटल करेगी, कितना जल्दी सेटल करेगी, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि कितना जल्दी उसमें से वाटर बाहर एक्सपेल हो जाएगा, कितना जल्दी उसमें से एक्सेस Pore Water Pressure निकल जाएगा, उसी के ऊपर तो उसका कंसोलिडेशन डिपेंड कर रहा है कि कितने जल्दी डिसिपेट होता है, किस रेट से एक पर्टिकुलर टाइम में कितना पानी बाहर निकल रहा है, एक्सेस Pore Water Pressure बाहर जा रहा है यहां पर। Therefore, in order to predict the time rate of consolidation, a theory was proposed by Terzaghi, जो soil mechanics के फादर साहब हैं। उन्होंने क्या किया, एक थ्योरी दी, बताया कि किस तरीके से कंसोलिडेशन हो रहा है। अब जो प्रोसेस हो रहा है पहले तो टेस्ट करके देखे कि हाँ ऐसा हो रहा है, फिर उसके बाद उसको एक्सप्लेन किया गया कि हाँ क्यों हो रहा है, क्या क्या अजम्पशंस हमने माने, तो उसके रिगार्डिंग जो है कंसोलिडेशन की थ्योरी दी गई। अब जो भी थ्योरी दी जाती है उसमें पहले कुछ अजम्पशंस माने जाते हैं कि हाँ so and so set of हमने अजम्पशंस माने, इनके बेसिस पे हम ये कंक्लूड कर रहे हैं। तो पहले जो अजम्पशंस थे वो क्या क्या थे, soil को होमोजीनियस माना गया, फुल्ली सैचुरेटेड जो स्टार्टिंग में ही हमने बात की थी, कंसोलिडेशन जो अगर हम पढ़ रहे हैं तो कंसोलिडेशन जो है उसके अंदर वन डायमेंशन के अंदर पढ़ रहे हैं, soil फुल्ली सैचुरेटेड है, soil पार्टिकल्स और वाटर के जो पार्टिकल्स हैं वो इनकम्प्रेसिबल है। ऐसा नहीं हो रहा है कि वॉल्यूम जो रिडक्शन आ रहा है soil का वो सॉलिड पार्टिकल या फिर जो वाटर है वो कंप्रेस होने के कारण आ रहा है, ऐसा नहीं मानते हैं, इनको इनकम्प्रेसिबल मानेंगे। वॉइड्स रिड्यूस हो रहे हैं, एयर कम हो रही है वहां से, वाटर कम हो रहा है, इसके कारण हम कह रहे हैं वाटर बाहर निकल जा रहा है, तो इसके कारण हम कह रहे हैं कि वो सेटलमेंट आता है, कंसोलिडेशन हो रहा है उसका। Coefficient of permeability, compressibility, volume compressibility, इनको कांस्टेंट मानते हैं। जितने भी कोफिशिएंट की बात की ऐसा नहीं मानते हैं कि ये चेंज हो रहे हैं सेटलमेंट आने के कारण, कंसोलिडेशन होने के कारण, इनको कांस्टेंट मानेंगे।
डार्सीज लॉ को एप्लीकेबल मानेंगे सभी हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के लिए। कंप्रेशन और फ्लो को वन डायमेंशन में पढ़ रहे हैं, एक डायमेंशन में बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं कह रहे हैं कि soil के ऊपर स्ट्रेस लगाया तो वो सेटल भी हो रही है, थिकनेस भी उसकी कम हो रही है, लेटरल डायरेक्शन में भी वो कम ज्यादा हो रही है, ऐसा नहीं मान रहे हैं। उसकी सिर्फ एक डायमेंशन के अंदर बात करेंगे कि सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन में सेटलमेंट्स आ रही हैं, इसके अलावा कोई और डायमेंशन चेंज नहीं हो रही है। वन डी के लिए ही ये थ्योरी वैलिड है, बताई गई है। Differential equation proposed by Terzaghi. Terzaghi ने जो अपनी कैलकुलेशंस की और उनके बाद जो उन्होंने इक्वेशन प्रपोज की, वो इक्वेशन उन्होंने बताई कि कंसोलिडेशन का रेट जो है, कितना कंसोलिडेशन हो रहा है, डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन, कितने प्रतिशत कंसोलिडेट हो गई कोई soil, 100 मीटर की लेयर थी, 100 मीटर से वो 90 हो गई, कितना परसेंट कंसोलिडेशन आ गया उसके अंदर। तो ऐसे जो उसको हम बता रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये थ्योरी आपको यहां पर बताई गई। So del U by del T equals to C V into del square U upon del Z square. यहां पर यू जो है वो है डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन, कितना कंसोलिडेशन हो चुका है ये आता है आपके पास। केवी की, सीवी की बात करें तो कोफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन होता है, इसका फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब में यूज होगा। के जेड यानी कि जेड डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में जो परमिएबिलिटी है, one plus E naught upon A V into gamma W, या फिर आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, A V upon one plus E naught को एम वी लिख सकते हैं। तो आप परमिएबिलिटी को जेड डायरेक्शन में जो है उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं M V into gamma W into M V into gamma W into C V, ये भी आप याद रख सकते हैं। क्लियर, समझ में आ रहा है? आगे बढ़े, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब कुछ कुछ चीजें हैं वो समझ लीजिए बस, बाकी डिस्कशन जो है वो आगे का इसका, क्योंकि इसमें भी थोड़ा सा और कंसंट्रेट होकर समझनी पड़ेगी चीजें, तो इसमें बाद में इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर, लेकिन बस अभी के लिए समझ लीजिए सिंपल सी बातें। क्या सिंपल सी बातें कि डबल ड्रेनेज क्या होता है, सिंगल ड्रेनेज क्या होता है, इनको बस थोड़ा सा देख लीजिए आप। आपके पास अगर कोई soil की लेयर है और यहां पर क्योंकि कंसोलिडेशन पढ़ रहे हैं, कंसोलिडेशन पढ़ रहे हैं, तो कंसोलिडेशन किसका करेंगे, एक ऐसी soil का ही करेंगे जिसकी परमिएबिलिटी कम है, तभी तो कंसोलिडेशन पढ़ रहे हैं हम यहाँ पर उसके लिए कि उसमें से एक्सेस Pore Water Pressure धीरे धीरे विद टाइम डिसिपेट होगा। तो क्ले है, अब अगर इस क्ले को अगर मैं देखूं, इस क्ले की लेयर को अलग अलग टाइप की soil के लिए, एक ऐसी soil जिसके नीचे रॉक प्रेजेंट है, यहां क्या प्रेजेंट है, रॉक प्रेजेंट है, और एक ऐसी soil जिसके दोनों तरफ सैंड प्रेजेंट है, क्ले जो थी उसके ऊपर भी सैंड नीचे भी सैंड। इस केस में लेफ्ट साइड में एक ऐसी soil जिसके अंदर एक तरफ नीचे जो थी रॉक थी और ऊपर क्या प्रेजेंट थी, सैंड प्रेजेंट थी। तो एक बात बताएं आप, अब इन soil की लेयर्स के ऊपर मान लीजिए ये ग्राउंड लेवल आ गया ऊपर, अब आप यहां पर जाके क्या कर रहे हैं, इनके ऊपर स्ट्रेस लगा रहे हैं, दोनों टाइप की सॉइल्स के ऊपर स्ट्रेस लगाया। अब इन soil में जो पानी प्रेजेंट है, अब सैंड के अंदर जो है इनके लिए तो हम पढ़ेंगे ही नहीं क्योंकि इनमें परमिएबिलिटी ज्यादा है, या ग्रेवल है तो परमिएबिलिटी ज्यादा है, वाटर वैसे ही इजीली निकल सकता है बाहर। तो टाइम डिपेंडेंट प्रोसेस तो ऐसी soil में ही आएगा जिसकी परमिएबिलिटी कम है, यानी कि क्ले के लिए बात कर रहे हैं। तो अब इस क्ले के अंदर ये जो वाटर के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, इस तरफ वाली soil के लिए या soil टाइप वन के लिए मैं बात करूं तो इसके लिए क्या पॉसिबिलिटी है, पानी रॉक के अंदर तो जाएगा नहीं, रॉक तो ना तो पोरस है ना परमिएबल है, इसके थ्रू तो बाहर निकल नहीं सकता। तो पानी कहां जाएगा, वाटर इस डायरेक्शन में जाएगा, ऊपर की डायरेक्शन में। तो वो मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्टेंस क्या है जो किसी वाटर के मॉलिक्यूल को ट्रेवल करना पड़ेगा, वो मैक्सिमम डिस्टेंस ये entire thickness of the layer हो जाएगी कि इतना उसको ट्रेवल करना पड़ेगा तभी वो यहां से बाहर निकल पाएगा, तभी ये क्ले की लेयर कंसोलिडेट हो पाएगी जब ये पानी यहां से बाहर निकलेगा। तो यहां वाले पार्टिकल तो इजीली निकल जाएंगे, लेकिन जो सबसे ज्यादा समय लगेगा ओवरऑल कंसोलिडेशन जिसके ऊपर डिपेंड करेगा वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, यहां से लेके यहां वाले पार्टिकल, सबसे दूर वाले पार्टिकल के ऊपर, या फिर ये कह लीजिए जैसे आप प्लान करते हैं तो गोवा जाना आपके दोस्तों में से किसके ऊपर डिपेंड करता है, जो सबसे ज्यादा स्लो होता है, सबसे ज्यादा डाइसी होता है कि जाऊंगा नहीं जाऊंगा, उसके जाने के ऊपर डिपेंड करता है प्लान सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा। तो वैसे ही यहां से अगर हम बात करें तो सबसे दूर वाले पार्टिकल। अब अगर सेकेंड टाइप की soil की बात करें, इस स्ट्रेटा की बात करें जहां ऊपर भी सैंड थी नीचे भी सैंड थी, इस soil के अंदर जो कोई वाटर का मॉलिक्यूल होगा सबसे ज्यादा टाइम किसको लगेगा, सबसे ज्यादा दूर कौन सा होगा, तो जो मिड में पार्टिकल होगा वही सबसे ज्यादा दूर है। जो यहां वाला पार्टिकल होगा वो ऊपर निकल जाएगा, यहां वाला मॉलिक्यूल जो होगा वाटर का वो नीचे निकल जाएगा क्योंकि ये इसके नजदीक है। तो सबसे ज्यादा टाइम जिसको लगेगा वो बीच की लेयर में, यहां इस लेयर के, इस क्ले लेयर के मिड में जो पार्टिकल लाई कर रहा है वो या तो यहां से यहां जा सकता है या फिर वो वहां से नीचे आ सकता है। तो वो जो मिड वाले जो पार्टिकल होंगे उनको सबसे ज्यादा टाइम लगेगा, सबसे ज्यादा दूरी उनको तय करनी पड़ेगी एज कंपेयर टू यहां पे अगर हम बात करें। इधर देखेंगे तो यहां वाले पार्टिकल को सबसे ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा। तो ऐसा केस जिसके अंदर आपको सिर्फ एक तरफ ड्रेन हो सकता है पानी, उसे हम क्या बोलते हैं, सिंगल ड्रेनेज बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं, सिंगल ड्रेनेज बोलते हैं। ऐसी लेयर जहां ऊपर और नीचे दोनों ऐसे पोरस लेयर्स होती हैं, फटाफट जो पानी को ड्रेन आउट कर देंगी, उसे हम कहते हैं कि दोनों साइड से अगर हो रहा है तो हम कहेंगे कि ये क्या है, डबल ड्रेनेज हो रहा है। ये क्या हो रहा है, डबल ड्रेनेज हो रहा है।
तो टाइम कौन ज्यादा लेगा, फर्स्ट वाला टाइम ज्यादा लेगा ना, सिंगल ड्रेनेज जहां पर हो रहा है, डबल ड्रेनेज के लिए टाइम जो है उसकी जरूरत कम पड़ेगी। सो डबल ड्रेनेज की बात करें, इनके अंदर हम कुछ टर्म्स एक्सप्रेस करते हैं जिसे बोलते हैं drainage path ratio. Drainage path ratio हम एक्सप्रेस करते हैं। ड्रेनेज पाथ रेशियो क्या होता है कि कितना depth of any point from the top of clay layer है upon maximum distance travelled by the water molecule, कितना उसका ड्रेनेज पाथ रेशियो। कुछ parameters, non dimensional parameters express किए थे तरजागी ने। उस थ्योरी का जो सॉल्यूशन था या उन्होंने जो इक्वेशन प्रपोज की उसके अंदर कुछ नॉन डायमेंशनल पैरामीटर्स थे जिनको पहला बताया कि ड्रेनेज पाथ रेशियो है। ड्रेनेज पाथ रेशियो उन्होंने क्या बताया कि depth of any point from the top of clay layer, clay layer के टॉप से किसी पॉइंट की कितनी डेप्थ है, maximum distance travelled by the water molecule, maximum distance travelled by the water molecule. अब आप ये देखिए कि एक क्ले की लेयर ऊपर भी सैंड नीचे भी सैंड, इसकी थिकनेस हमने क्ले की लेयर की थिकनेस मान ली डी। तो ऐसे केस में किसी वाटर मॉलिक्यूल को मैक्सिमम डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना पड़ेगा, जितनी इसकी लेयर थी डी बाई टू, जितनी इसकी थिकनेस थी उतना डी बाई टू आपको करना पड़ेगा, चाहे वो मॉलिक्यूल यहां से यहां जाए, चाहे वो मॉलिक्यूल यहां से नीचे वाली soil के अंदर जाए, तो डी बाई टू उसको ट्रेवल करना पड़ेगा। तो maximum distance travelled by any molecule कितना हो जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा। अब किसी पॉइंट पे from the top of clay layer किसी पॉइंट पे अगर आप देखेंगे कि डेप्थ कितनी है, तो वो डेप्थ अगर आप यहां पर देखते हैं तो वो अगर डी कंसीडर कर लेते हैं, इस पॉइंट पे अगर आप बात कर रहे हैं, इस पॉइंट पे बात कर रहे हैं, किस पॉइंट के लिए आप बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो मिड वाले पॉइंट के लिए बात करेंगे तो डी बाई टू हो जाएगा, मैक्सिमम डिस्टेंस की बात करेंगे डी बाई टू। यहां के लिए अगर एक्सप्रेस करेंगे from the top of clay layer से लेके यहां तक कितनी लेंथ है आपके पास, तो वो कितनी है D upon D by two. तो डबल ड्रेनेज के केस में यहां पर आपके पास टू आ जाएगा। सिंगल ड्रेनेज की बात करेंगे अगर आप, तो सिंगल ड्रेनेज के केस में एक वाटर के मॉलिक्यूल को कंप्लीट डिस्टेंस डी ट्रेवल करना है, तो यहाँ पे ड्रेनेज पाथ रेशियो आप क्या बताएंगे?
लेटरल में नहीं देखते हैं, एक डायमेंशन में ही बात करते हैं, कोई खत्म टाटा बाय बाय नहीं है। टाइम फैक्टर पे आ जाइए, टीवी। टाइम फैक्टर की अगर हम बात करें तो टीवी जो है वो किसके बराबर होता है, सीवीटी अपॉन एच स्क्वायर के बराबर होता है। टीवी किसके बराबर होता है, सीवीटी अपॉन एच स्क्वायर के बराबर होता है। और यहाँ पर एच जो होता है वो होता है कि कितना मैक्सिमम डिस्टेंस किसी वाटर मॉलिक्यूल को ट्रेवल करना पड़ेगा। तो किसी मैक्सिमम डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना पड़ेगा ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि सिंगल ड्रेनेज है या डबल ड्रेनेज है, इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है ना। तो सिंगल ड्रेनेज के केस में तो यहाँ पर उसको थिकनेस ऑफ लेयर का कंप्लीट डिस्टेंस ही ट्रेवल करना पड़ेगा। डबल ड्रेनेज के केस में मैक्सिमम डिस्टेंस किसी पार्टिकल को कितना ट्रेवल करना पड़ेगा, दोनों साइड उसकी सैंड की लेयर है तो उसे thickness of layer by two करना पड़ेगा यहाँ पर। तो एक सिंपल सी चीज आप ये भी देख सकते हैं, यहां से ही आप रिलेट कर सकते हैं कि TV equals to CVT upon H square. तो आप यहां पर टीवी जो है टाइम फैक्टर कह रहे हैं कांस्टेंट रहेगा, सीवी जो है उस पर्टिकुलर soil के लिए और सेट ऑफ कंडीशंस के लिए सेम रहेगा। तो टाइम फैक्टर जो आपका टी की वैल्यू आएगी, इस एच स्क्वायर को उधर ले जाइए अगर बाकी सारे कांस्टेंट है तो, तो एच स्क्वायर के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर सिंगल ड्रेनेज की बात करेंगे हम, सिंगल ड्रेनेज की अगर हम बात करेंगे तो सिंगल ड्रेनेज में एच की वैल्यू किसके बराबर होगी, एंटायर डेप्थ डी के बराबर होगी। अगर डबल ड्रेनेज की बात करेंगे, डबल ड्रेनेज के केस में मैक्सिमम डिस्टेंस जो पार्टिकल्स को ट्रेवल करना पड़ेगा वो डी बाई टू ही होगा। तो अगर आप सिंगल अपॉन डबल का टाइम देखेंगे तो सिंगल ड्रेनेज अपॉन डबल का अगर आप टाइम देखेंगे तो वो किसके बराबर आएगा, इस केस में जो आपके पास सिंगल ड्रेनेज के केस में जो मैक्सिमम डिस्टेंस ट्रेवल करना था पार्टिकल को वो डी के बराबर ही था, थिकनेस ऑफ लेयर के बराबर, और यहां पर डी बाई टू था, दोनों का स्क्वायर कर दीजिए क्योंकि H one upon H two हो जाएगा ना। तो यहां से आप कंक्लूड करके देख सकते हैं कि टी वन जो सिंगल ड्रेनेज में टाइम लगेगा वो कितना लगता है, फोर टाइम्स हो जाएगा, ये बाई टू का स्क्वायर ऊपर चला जाएगा तो वो फोर हो जाएगा, तो four times of double drainage लगता है। एक अगर आपके पास ऐसी लेयर है जहां पर क्ले ऊपर भी ड्रेनेज हो सकता है, नीचे भी ड्रेनेज हो सकता है, डबल ड्रेनेज है तो उसमें टाइम कम लगेगा चार गुना, या ये कह लीजिए सिंगल ड्रेनेज के केस में डबल के कंपैरिजन में फोर टाइम्स ज्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, बस सर बहुत हुआ, बहुत हुआ तो आप ऐसे करें जैसे बहुत अत्याचार हो गया, बहुत प्रताड़ित कर दिया आपको कि ये पढ़ना पड़ेगा। कोई बात नहीं, टॉपिक चल रहा है अभी, समझ में आ रहा है, क्या दिक्कत है। In the solution of Terzaghi one dimensional theory, following non dimensional parameters were defined, जिसमें से दूसरा है, पहला था ड्रेनेज पाथ रेशो, दूसरा है टाइम फैक्टर। तो टाइम फैक्टर है सीवीटी अपॉन एच स्क्वायर, ठीक है, सीवीटी अपॉन एच स्क्वायर। अब बात करते हैं डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन की। अगर डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन, चलो थोड़ा सा बचा है, बस थोड़ा सा कंप्लीट करते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे। अगर डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन 60% से कम है, 60% ही वो कंसोलिडेट हुआ है, 60% ही कंसोलिडेशन हुआ है उसका पूरी थिकनेस ऑफ लेयर का, 60 या 60 से कम हुआ है, तो टाइम फैक्टर को दिया जाता है pi by four U square से, जहां पर यू की वैल्यू पुट की जाएगी फ्रैक्शन में। अगर डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन 60% से ज़्यादा है, 60% से ज़्यादा कंसोलिडेट हुई है वो soil, तो आप कहेंगे 1.78 minus zero point nine double three log base ten hundred minus U, यहाँ पर यू की वैल्यू परसेंटेज में पुट की जाएगी। तो ये दो छोटे छोटे फॉर्मूले हैं, इनको याद करना है आपको, और इनको याद करते हुए फिर उसके बाद अगर हम जनरली क्वेश्चन में ये पूछ लेते हैं दो स्टैंडर्ड सी वैल्यू, आपसे वो पूछते हैं कि 50% कंसोलिडेशन के लिए 50% अगर कोई soil कंसोलिडेट हो गई है तो उसके लिए टाइम फैक्टर की वैल्यू क्या होगी। तो हम कैलकुलेट करते हैं पाई बाई फोर, क्योंकि 50% ये कम है 60 से, तो हम यूज करेंगे pi by four U square. यहाँ पर u की वैल्यू पुट की जाएगी फ्रैक्शन में, यानी कि 50 बाई हंड्रेड, या ये कह लीजिए पॉइंट फाइव, तो पुट कर दी हमने। यहाँ से आता है टी फिफ्टी की वैल्यू पॉइंट वन नाइन सिक्स। अगर हम बात करेंगे कितना टाइम रिक्वायर्ड है, 50%, अगर हम टाइम फैक्टर की बात कर रहे हैं यहाँ पर time factor for 90% consolidation, यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, टीवी की बात कर रहे हैं 50% कंसोलिडेशन के लिए, तो वो फार्मूला नाइन्टी परसेंट के लिए, 90 के लिए ऊपर वाला फार्मूला यूज हो जाएगा, यहाँ पर परसेंटेज में पुट किया जाएगा, तो यहाँ से वैल्यू आ जाती है पॉइंट एट फोर एट। दोनों का रेशियो अक्सर हमसे पूछ लिया जाता है। तो ये टाइम फैक्टर की बात कर लेते हैं, यहाँ पर टाइम रिक्वायर्ड बजाय हम ये लिखना चाहिए टाइम फैक्टर।
Time factor for 50% consolidation, 90% consolidation, time required भी कैलकुलेट करना आ सकता है। फॉर्मूला यूज करेंगे हम TV equals to C V T upon H square, तो वहां पर टीवी की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगी, टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं, स्मॉल टी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। चलें आगे। फिर उसके बाद बात आती है दोस्तों इमीडिएट सेटलमेंट की। इमीडिएट सेटलमेंट जो है ये आपको यहाँ पर सैंड के अंदर अगर आपसे पूछा जाए, वैसे तो क्ले के केस में हम बात करेंगे, लेकिन फिर भी अगर सैंड के केस में आपसे पूछ लें, जो बहुत रेयर है, अभी तक एज सच क्वेश्चन जो है इतना नहीं आया इससे, तो H naught upon C S log base ten, शुरू में जो स्ट्रेस लग रहा था, अब इसमें बस टर्म समझ लीजिएगा, बाकी टर्म्स जो हैं बिल्कुल ईजी हैं। सिग्मा नॉट क्या है, चेंज इन स्ट्रेस क्या है, इसकी बात करें अगर हम, आपके पास कोई पर्टिकुलर लेयर थी यहां पर soil की, अगर हम पढ़ रहे हैं जिस क्ले की लेयर को पढ़ रहे हैं, ये क्ले की लेयर को पढ़ रहे हैं, यहां इससे ऊपर सैंड प्रेजेंट थी, सेटलमेंट की बातें कर रहे हैं, तो सेटलमेंट इस क्ले की लेयर का पढ़ेंगे, तो इस क्ले की लेयर पर सेटलमेंट करवाने से पहले, मान लीजिए आपने सेटलमेंट करवाया, यहां पर कोई बिल्डिंग बनाई, अब इस बिल्डिंग के बनने के कारण इसके ऊपर स्ट्रेस लगा होगा, लेकिन बिल्डिंग के बनने से पहले भी तो स्ट्रेस लग रहा था ना कुछ इसके ऊपर, तो बिल्डिंग के बनने से पहले की स्ट्रेस की बात करें, अभी बिल्डिंग बनी नहीं है, तो शुरुआत में इस लेयर के ऊपर कुछ ना कुछ स्ट्रेस लग रहा था। तो अगर मैं यहां पर कह दूं कि इसका यूनिट वेट गामा वन है और इस लेयर की थिकनेस जो है वो एच वन है, अगर क्ले का यूनिट वेट जो है वो गामा टू है और इसकी थिकनेस जो है वो एच टू है यहां पर, तो स्ट्रेस कौन सा कंसीडर करूं मैं, किस पॉइंट पे कंसीडर करूं? क्ले के लेयर के लिए मुझे स्ट्रेस चाहिए कि शुरू में स्ट्रेस कितना लग रहा है, वो ये वाला स्ट्रेस लग रहा है या यहां वाला स्ट्रेस लग रहा है, कौन से वाला स्ट्रेस कंसीडर करूं मैं? तो एवरेज ले लेते हैं, इन दोनों का एवरेज ले लेंगे, या यूं कह लीजिए कि क्ले लेयर के मिड के ऊपर बात करेंगे, क्ले लेयर के मिड के ऊपर कितना स्ट्रेस लग रहा है शुरू में, वो स्ट्रेस कैलकुलेट करेंगे, वो स्टार्टिंग वाला Effective Stress कैलकुलेट करेंगे। तो इनिशियली उस लेयर के ऊपर कितना स्ट्रेस लग रहा था, ये होगा हमारा सिग्मा बार नॉट। अब बिल्डिंग बना दी, बिल्डिंग जब बना दी आपने इसके ऊपर, तो बिल्डिंग बनाने के कारण इसके ऊपर स्ट्रेस आया। अब जो स्ट्रेस आया वो हम कह देंगे कि ये जो स्ट्रेस आया ये है चेंज इन Effective Stress, कि अब एक्स्ट्रा स्ट्रेस और कितना आ गया, जो अब फाइनल स्ट्रेस कितना लगेगा, फाइनल लगेगा ये sigma naught bar by plus delta sigma bar, तो ये टोटल फाइनल लग गया ना हमारे पास, ओवरऑल स्ट्रेस कितना लगा इस क्ले की लेयर के ऊपर। तो ये कह लीजिए चेंज इन स्ट्रेस, या अब नया जो स्ट्रेस हमने लगाया वो ये लगाया, पहले एग्जिस्टिंग जो था हमारे पास वो डेल्टा, सॉरी पहले जो लग रहा था वो सिग्मा नॉट बार था। तो इस केस में अगर सैंड प्रेजेंट थी, सैंड के अंदर इस ऊपर वाली लेयर की बात कर रहे हैं, सैंड के अंदर सेटलमेंट की बात करते हैं, तो H naught upon C S log base ten, Delta sorry sigma naught bar plus delta sigma bar upon sigma naught bar. ये हम बात करते हैं सैंड के लिए, जहां पर सी आर जो है स्टैटिक कोन रेजिस्टेंस कहलाता है, 1.5 C R upon sigma naught, sigma naught bar, ये सी एस आ जाता है, उसमें वैल्यू पुट करते हैं, लेकिन इससे रिलेटेड अब तक क्वेश्चन नहीं पूछे गए। क्ले की बात करें तो क्ले से रिलेटेड जो है क्वेश्चन इमीडिएट सेटलमेंट का foundation engineering में पूछा हुआ है एक बार इंजीनियरिंग सर्विसेज के अंदर। तो Q B into one minus mu square into I T upon E S होता है, लेकिन SSC je जैसे एग्जाम की अगर हम बात करें, मेंस में भले ही पूछ ले, ऑब्जेक्टिव में अब तक इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन याद होना चाहिए, याद होना चाहिए, तो फिर कुछ मिस नहीं होगा। ऐसे होगा कि हाँ इस चैप्टर से कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, कहीं से भी आ जाए, हम सब कर लेंगे अगर हमें ये याद है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट फार्मूला नहीं है, लेकिन ये है, इसको आप याद कर लीजिएगा। IT shape factor होता है या इन्फ्लुएंस फैक्टर भी हम बोलते हैं, जिसे विड्थ अपॉन लेंथ रेशियो के ऊपर ये डिपेंड करता है फाउंडेशन की। क्यू जो होता है वो uniform pressure at the base of foundation. Foundation engineering के अंदर भी इसको पढ़ लेते हैं, वहां पर इमीडिएट सेटलमेंट इन फाउंडेशन बोल के क्ले के अंदर कितनी आएगी, तो वहां भी हम इसको इसी फॉर्म में पढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि नॉर्मल, नॉर्मल ट्रेंड के अंदर जो क्वेश्चंस पूछते हैं वो किससे रिलेटेड पूछते हैं, वो पूछते हैं प्राइमरी सेटलमेंट से रिलेटेड, जो कि हमारे पास आता है delta H upon H equals to delta delta E upon one plus E naught, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। थोड़े से रीअरेंजमेंट करते हैं, इस एच को इस तरफ ले आए हम यहाँ पर, तो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार से बन गया हमारा। एमवी की बात करें तो एमवी आपके पास होता है change in void ratio upon one plus E naught into delta sigma bar. इसमें इंट्रोड्यूस करवा दिया चेंज इन void ratio की जगह हमने ये सारी वैल्यू पुट करवा दी, चेंज इन void ratio की जगह ये सारी वैल्यू आ गई। Change in void ratio is equal to M V into one plus E naught into delta sigma bar, ये वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी। तो एक और फॉर्मूला आ जाता है सेटलमेंट को कैलकुलेट करने का, H into M V into delta sigma bar. अगर क्वेश्चन में आपको कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी दे रखा हो, चेंज इन स्ट्रेस कितना है वो दे रखा हो, ओरिजिनल थिकनेस दे रखी हो, तो इससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। लास्ट में मैं आपको समराइज करके भी बता दूंगा कौन से फॉर्मूले बस कैसे याद करने हैं, अभी आप समझ लीजिए कैसे कैसे फॉर्मूले आए। फिर अगर हम बात करें तो फिर से रीअरेंज करके देख लेते हैं। अगर सीसी का इस्तेमाल करके, फॉर्मूले तो जितने याद किए हैं वही हैं, उनको कंबाइन करके अगर आपको टाइम बचाना है, उनको कंबाइन करके जो फॉर्मूले आते हैं उनकी बात कर रहे हैं, तो आपके पास चेंज इन थिकनेस या फिर ये कह लीजिए कि settlement upon H, original thickness is equal to change in void ratio upon one plus original void ratio. CC का फॉर्मूला था कि चेंज कितना है void ratio के अंदर with respect to change in log of effective stress, ये आया, इन दोनों को यूज किया यहाँ पर, फिर से वैल्यू पुट करवा दी हमने। इसको तो आप ऐसे एक्सप्रेस कर सकते हैं कि सिग्मा टू बार क्या है, बाद में जो स्ट्रेस लगा वो कितना है, तो बाद वाला कितना था जितना शुरू में लग रहा था, पहले जो लग रहा था, और फिर चेंज इन स्ट्रेस, या फिर हम इसको सिग्मा नॉट से भी डिनोट कर सकते हैं, सिग्मा वन टू सिग्मा, जैसे भी आप डिनोट करना चाहें। तो ये है ओरिजिनल वाला, शुरू में कितना लग रहा था जो हमने अभी डायग्राम बना के देखा था ना बिल्डिंग बनने से पहले वाला, तो वैसे वाला स्ट्रेस, ये ऊपर कितना स्ट्रेस लगा दिया आपने अपॉन ओरिजिनल वाला, अब इनको इसके अंदर पुट करवा दिया हमने। पुट करवाने पर वैल्यू हमारे पास आ गई, चेंज इन void ratio की वैल्यू बेसिकली यहाँ से इस फॉर्मूले में पुट करवाई चेंज इन void ratio की, तो वो पुट करवाने पर आता है C C into H upon one plus E naught log base ten. शुरू में जो स्ट्रेस लग रहा था, एक्सटर्नल स्ट्रेस लगने से पहले या फुटिंग का स्ट्रेस आने से पहले जो स्ट्रेस था, यानी कि soil की लेयर्स की वजह से जो स्ट्रेस था वो है सिग्मा वन बार या फिर सिग्मा नॉट से भी इसको लिख सकते हैं। प्लस चेंज कितना आया जो आपने फुटिंग का या ऊपर से जो सुपर स्ट्रक्चर है उसका लोड कितना आया अपॉन सिग्मा वन बार, ये फॉर्मूला आ जाता है हमारे पास। तो this is the conclusion. Short notes में जो लिखना है हमें पूरा एज इट इज यही लिखना है। चेंज इन void ratio अगर क्वेश्चन के अंदर गिवन है आपको तो आपको फॉर्मूला यूज करना है delta H equals to delta E upon one plus E naught into H, ये तो हमें याद ही है। अगर आपको एम वी गिवन हो तो आपको कहना है H naught into M V into delta sigma bar. अगर आपको सी सी गिवन हो तो ये फॉर्मूला यूज करना है। तीन फॉर्मूले कंक्लूड करके हमने बता दिए। ठीक है, आगे बढ़े। ठीक है, डन। चलिए, वैसे टॉपिक हो गया, अब क्वेश्चंस बचे हैं इससे रिलेटेड। टॉपिक वैसे हो चुका है, क्वेश्चंस बचे हैं। सेकेंडरी सेटलमेंट आता है, सेकेंडरी सेटलमेंट का भी फॉर्मूला यही यूज करते हैं, बस यहाँ पर void ratio जो है वो फाइनल वाला आ जाता है, इनिशियल की जगह फाइनल void ratio हम कंसिडर कर लेते हैं, प्राइमरी कंसोलिडेशन होने के बाद वाला, यानी कि सेकेंडरी सेटलमेंट के लिए initial settlement, initial void ratio क्या हो जाएगा, जब प्राइमरी सेटलमेंट खत्म हुआ बस वो वाला आ जाता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया तो आप इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। civil 101 पर अगर आप नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन भी क्लिक कर सकते हैं जिससे आपको इंस्टेंट अपडेट्स मिले। जैसे ही बेल आइकन को क्लिक कर देते हैं तो आपको जो भी सेशंस हमारे होते हैं, लाइव सेशन हो चाहे प्रीमियर वाले हों, तो जैसे ही वो आएंगे तो आप तक इंस्टेंट नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप मिस नहीं करेंगे कोई सेशन। पीडीएफ का जो कमेंट है वो आपको फर्स्ट कमेंट के अंदर पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, गूगल ड्राइव का, वो सेव कर लीजिए। उसके ऊपर जितनी भी पीडीएफ्स हैं अपडेट आज तक की अगर हम बात करें वो उसके ऊपर अपडेट हो जाएंगी।
और साथ ही साथ में Unacademy की जो स्पेशल क्लासेज हैं जो शाम को होती हैं हमारी six P M eight P M के ऊपर, उनके लिंक्स भी आपको मिल जाएंगे। और वो लिंक आपको वैसे भी मिल जाएंगे अगर आप Unacademy की ऐप इंस्टॉल करते हैं और वहाँ पर आप मेरी प्रोफाइल में जाके देखेंगे तो स्पेशल क्लासेस में वहाँ पे वो सेशंस आपको दिख जाएंगे। उन पे जाके क्लिक करना होता है आपको रिमाइंड मी या फिर नोटिफाई मी, तो जैसे ही वो सेशन स्टार्ट होंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप लाइव पढ़ सकते हैं। Thank you so much. मेरा नाम है संदीप और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।